सपेरा साप और चुहे दोनों को एक ही टोकरी में रख देता है चुहा अंदर जाकर साप से बोलता है अगर तुम मुझको नहीं खाओगे तो मैं तुमको इसके जाल से बचा लूँगा साप सोचता है चुहे को तो मैं भार जाकर भी खा सकता हूँ चुहा साब से बोलता है मेरी हाइट कम है तो मुझे तुमारे सिर के उपर खड़ा होकर इस टोकरी को काटना पड़ेगा साब चुहे की सारी बात मान लेता है और दीरे दीरे से उस टोकरी को काट देता है टोकरी काटने के बाद चुहा बहाँ से भाग जाता है साप दीरे दीरे बाहर निकलता है और उस चुए को ढूंडने लगता है लेकिन वो चुवा उसको नहीं मिलता है साप कई गंटों तक लगातार उस चुए को ढूंडता है आखिरकार उसको उस चुए का बिल मिली जाता है और उसे अपनी चुपड़ी चिखनी बातों में फसाने की कोङ्सिस करता है जिससे वो उसे बार बुला सके और बाद में मारकर खा सके अपनी जान बचाने के लिए चूहा कुछ ऐसा करता है जिसे देखने के बाद आपके भी होदू याएंगी लेकिन उससे पहले अगर आप अपने माता पिता से सच्छा प्याल करते हो तो इस वीडियो को लाइक तरके सब्सक्राइब वाले बटन को जरूर दबाना कर देना यार माता पिता के लिए इतना सा तो कर ही सकते हो ज्यादा मोटा होने के करण साब बिल के अंदर नहीं जा पाता है और चूहा बिल से भार नहीं आता है तो उसकी जान वापे बच जाती है